हे गाइस, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं एमकॉम कोर्स का कंप्लीट सिलेबस। जी हां, अगर आप ऐसे छात्र हैं जिनका ग्रेजुएशन कंप्लीट हो गया है, मेजोरिटी ऑफ द बच्चों ने बीकॉम करा है, ऑनर से करा है या फिर पास कोर्स करा है, एमकॉम करने की सोच रहे हैं। सबसे पहले तो ये आ, सुनने को मिल रहा होगा आपको कि एमकॉम नहीं करना चाहिए, क्या करना है एमकॉम कर कर, लेकिन फिर भी बहुत सारे बच्चे ये सारी चीजों को ना सुनते हुए एमकॉम करते हैं क्योंकि उनको पता है कि आज के समय में सिर्फ बीकॉम कर कर अच्छी जॉब नहीं मिल सकती, या फिर बीकॉम हो सकता है आपने अच्छी जगह से नहीं करा हो और एमकॉम में गाड़ी आके आपकी अटक गई है, आ, समझ नहीं आ रहा, कंफ्यूजन वाली स्थिति में है कि एमकॉम करें या ना करें। तो देखिए, आज मैं सिंपल करूंगा आपके लिए। आज मैं ना एमकॉम का सिलेबस बताऊंगा, ये भी बताऊंगा कि एमकॉम में क्या पढ़ाया जाता है, सिलेबस ऑब्वियसली चीज है, लेकिन ये भी बताऊंगा कि एमकॉम का स्कोप है या नहीं है फ्यूचर में, जो एमकॉम में पढ़ाया जाता है वो फ्यूचर में काम आएगा या नहीं आएगा, और मेजोरिटी ऑफ the जो एमकॉम का सिलेबस है उसमें ऐसा क्या है कि या ऐसा क्या करें जिससे आपकी अच्छी जॉब भी लग जाए। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है, 10 से 15 मिनट का ये वीडियो रहेगा, इससे ज्यादा एक सेकंड का भी ये वीडियो नहीं होने वाला है, और इससे ज्यादा होता है तो आप छोड़ के जा सकते हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन है जो कि आपको एमकॉम से पहले जाननी चाहिए वो सब हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। आ, मेरा नाम sunil adhikari है, मैं एक सर्टिफाइड कैरियर काउंसलर हूं और पिछले 5 सालों में लाखों बच्चों को ट्रेन कर चुका हूं राइट कैरियर को चूज करने में। चलिए देखिए, बहुत ही सिंपल तरीके से हमने एमकॉम के सिलेबस को डिवाइड करा है। सबसे पहले बहुत ही बेसिक चीजें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए। बीकॉम 3 साल का था, एमकॉम 2 साल का है। हर जगह जैसे बीकॉम में आपका सेमेस्टर सिस्टम था, वैसे ही एमकॉम में भी सेमेस्टर सिस्टम होता है। तो 2 साल में 4 सेमेस्टर होते हैं। बहुत कम कॉलेज हैं तो ट्राइमेस्टर मतलब 3 सेमेस्टर लेते हैं एक साल में, वैसे नहीं लेते हैं ज्यादातर। हर साल आपका 2 सेमेस्टर होंगे तो कुल मिलाकर आपके 4 सेमेस्टर होंगे। प्रोजेक्ट वर्क वगैरह सेकंड ईयर में रहता है, इंटर्नशिप वगैरह सेकंड ईयर में रहती है। और देखिए, कोशिश करिए, अगर आपका बीकॉम अच्छे कॉलेज से नहीं हुआ है तो आपको जी तोड़ कोशिश करनी है कि आप एमकॉम के एंट्रेंस की प्रिपरेशन करें और एमकॉम अच्छे कॉलेज से करें। मैंने एमकॉम अच्छे कॉलेज से करे हुए बच्चों का 10 लाख तक का पैकेज लगते हुए देखा है। रिपीट कर रहा हूं इस बात को क्योंकि कई बच्चों को यकीन नहीं होता कि एमकॉम कर कर भी पैकेज लगता है क्या। बिल्कुल लगता है। अगर आप इंडिया के टॉप 10 कॉलेजेस को टारगेट करेंगे, मास्टर लेवल के कोर्सेज में कंपटीशन कम है, जी हाँ, आपका आराम से हो जाएगा, ठीक है। टॉप 10 कॉलेजेस को टारगेट करेंगे तो वहां पर आप आराम से 6 से 10 लाख तक का पैकेज ले सकते हैं एमकॉम। जी हाँ, सिर्फ एमकॉम कर कर। समझ में आ पा रहा है? तो अच्छे एंट्रेंस की तैयारी करिए और अच्छे कॉलेजेस को टारगेट करिए, ठीक है। हर कॉलेजेस में ऑलमोस्ट यही सिस्टम फॉलो होता है। देखिए, एमकॉम में क्या होता है, एक होंगे कोर सब्जेक्ट, एक होंगे इलेक्टिव सब्जेक्ट, एक होती है स्पेशलाइजेशन। तीनों के बारे में आपको पता होना चाहिए। कोर सब्जेक्ट की सबसे पहले बात करेंगे। कोर मतलब पढ़ना ही पढ़ना है, कोई एक्सक्यूज बहानेबाजी नहीं चलेगी। ये कॉमर्स का कोर है।
फाइनेंशियल अकाउंटिंग बताने की जरूरत नहीं है, आप बीकॉम पढ़ के आए हैं या कोई ना कोई मैनेजमेंट या अकाउंटिंग पढ़ के आए हैं, ठीक है। Financial accounting, cost accounting, management accounting, marketing management, organisational behaviour, financial management, economic analysis, business environment, business research method. ये ज्यादातर कॉलेजेस में कोर हमारे सब्जेक्ट रहते हैं। कोर कैसे रहेंगे, मतलब पूरा फॉर्मेट बताता हूं आपको। नियर अबाउट हर आपके सेमेस्टर में फाइव टू सिक्स आपके सब्जेक्ट रहेंगे, जिसमें से चार के नियर अबाउट प्रैक्टिकल रहेंगे और दो के नियर अबाउट सब्जेक्ट आपके थ्योरेटिकल रहेंगे। मान के चलिए financial accounting, cost accounting, management accounting तीनों practical, marketing management theory, organisational behaviour theory, financial management fifty fifty, economic analysis near about eighty percent theory, business environment पूरा थ्योरी, बिजनेस रिसर्च 90% थ्योरी। तो ये सारी चीजें क्या हैं, अलग अलग तरीके से हर यूनिवर्सिटी सिलेबस को तैयार करती है। हो सकता है कोई चीजें फर्स्ट ईयर में हो, कोई चीजें सेकंड ईयर में हो, लेकिन ऑलमोस्ट यही फॉर्मेट रहता है। हाँ या ना कमेंट करके बताना, ठीक है। चार के नियर अबाउट सब्जेक्ट प्रैक्टिकल, दो के नियर अबाउट थ्योरेटिकल, ठीक है। और जो प्रैक्टिकल है वो भी हार्डकोर नहीं है कि कुछ नया समझा दिया जाएगा, ऑलमोस्ट आप सारी चीजें 50% आप करते हुए। अच्छा, बीकॉम वाले को फायदा क्या होगा एमकॉम करने का? 50% चीजें आपने पहले से ही पढ़ी हुई है, तो आपको ऐसा कुछ नहीं लगेगा कि यार ये क्या चीज आ गई, ये क्या चीज पढ़ा रहे हैं सर। ऑलमोस्ट आप, और कोचिंग की जरूरत नहीं पड़ेगी, कितने भी वीक हो आप आराम से कवर कर लोगे, पचास साठ परसेंट आराम से ले आओगे, ठीक है। अगर आपको एक्स्ट्राऑर्डिनरी लाना है तो उसके लिए हो सकता है आपको किसी टीचर की हेल्प लेनी पड़े, नहीं तो ये आपके कोर सब्जेक्ट रहने वाले हैं जिसको आप इजीली पास कर लोगे, ठीक है। फिर होते हैं इलेक्टिव्स। अब कई कई जगह कई कई यूनिवर्सिटीज फर्स्ट ईयर से ही इलेक्टिव दे देती है, नहीं तो ज्यादातर इलेक्टिव्स आते हैं सेकंड सेमेस्टर या फिर मोर प्रोबेबली थर्ड सेमेस्टर से। आपके जो सब्जेक्ट होते हैं उनके बीच में ही आपको अलग अलग ऑप्शंस दे दिए जाते हैं। अगर आपको वो सब्जेक्ट नहीं पढ़ना ना तो उस सब्जेक्ट के नीचे तीन ऑप्शंस दे देंगे कि इन तीन ऑप्शंस में से कोई भी एक सब्जेक्ट आप चूज कर सकते हैं। मतलब हर सेमेस्टर में आप मान के चलिए कि आपके दो या तीन इलेक्टिव्स होते हैं, वो आप चूज कर सकते हो अपने कोर सब्जेक्ट के साथ। समझ में आ पा रही है? क्योंकि इलेक्टिव्स में क्या होता है, कई कई चीजें कोर सब्जेक्ट में सब कुछ नहीं होता है, तो अगर आपको और डीप जाना है तो उसी में आप इलेक्टिव्स भी चूज कर सकते हैं। और इलेक्टिव्स कैसे चूज करेंगे? इलेक्टिव्स वही चूज करिए, इलेक्टिव्स वही चूज करिए जिसमें आपका इंटरेस्ट हो। समझ में आ पा रहा है? क्योंकि आप ऑलमोस्ट या ऑलरेडी आप कोर सब्जेक्ट तो पढ़ ही रहे हैं, इलेक्टिव्स क्या ऑप्शंस हैं, ऑप्शंस है और इलेक्टिव्स चूज करने जरूरी होते हैं। तो इलेक्टिव्स में वो सब्जेक्ट चूज मत कर लीजिए जो थोड़ा टिपिकल लग रहा है, जो ट्रेंड पे चल रहा है, और हो सकता है आप उस सब्जेक्ट में बहुत वीक हो। तो हमेशा इलेक्टिव्स वो चूज करें जिसमें आपका इंटरेस्ट है, या आपको पढ़ने में इंटरेस्ट आ रहा है, या उस जॉब प्रोफाइल में आपको वर्क करना है फ्यूचर में, चाहे वो इंटरनेशनल बिजनेस हो, अकाउंटिंग थ्योरी प्रैक्टिस हो, फाइनेंशियल अकाउंटिंग हो, बैंकिंग और फाइनेंस हो, ई कॉमर्स हो, इंश्योरेंस रिस्क मैनेजमेंट हो, इन्वेस्टमेंट हो, हर कॉलेजेस के इलेक्टिव्स अलग होंगे, ठीक है। कई जगह सप्लाई चेन होगा, कई जगह एचआर होगा, कई जगह क्यूटी जो है अपना हमारा इलेक्टिव्स में होगा, कई जगह ये कोर में हो जाता है। टैक्सेशन डायरेक्ट और इनडायरेक्ट कई जगह इलेक्टिव्स में है। Strategic management, entrepreneurship and small business management, समझ में आ पा रहा है? तो हर सेमेस्टर में आपके इलेक्टिव्स भी होंगे। इलेक्टिव्स आपके ऑप्शंस को बढ़ा देते हैं कि आपको अलग अलग चीजें, कई चीजें डीप में इतनी नहीं होती कोर में, तो उसके लिए इलेक्टिव्स हैं कि और ज्यादा डीप में जाना है तो आप इलेक्टिव्स को चूज कर सकते हैं। ठीक है बच्चा, स्पेशलाइजेशन भी आपको इंटरेस्ट लेवल पे ही चूज करनी है। अकाउंटिंग में इंटरेस्ट है तो accounting, finance, marketing, HR, international business, taxation, हर कॉलेजेस अपनी अपनी स्पेशलाइजेशन देता है। बोलते हैं ना आप एमकॉम किस में कर रहे हो, अकाउंटिंग में अगर आपको प्रैक्टिकली ज्यादा स्ट्रांग है तो आप अकाउंटिंग और फाइनेंस चूज कर सकते हो। थ्योरेटिकल में करना है तो आप HR, business management, international business जैसी स्पेशलाइजेशन भी आप चूज कर सकते हो। तो वहां क्या होगा, प्रैक्टिकल जो एस्पेक्ट है वो कम होगा। अगर आपकी थ्योरेटिकल ज्यादा स्ट्रांग है, थ्योरी में आपको ज्यादा अच्छे नंबर आते हैं और थ्योरी ही पढ़नी है तो आपको थ्योरेटिकल सब्जेक्ट की स्पेशलाइजेशन चूज करनी है, जैसे एचआर हो गया, इंटरनेशनल बिजनेस हो गया, बिजनेस मैनेजमेंट हो गया, मार्केटिंग हो गया, तो आपको ऐसी स्पेशलाइजेशन चूज करनी है। समझ में आ पा रहा है? तो कुल मिलाकर अगर आपने बीकॉम करा है तो एमकॉम आप हंसते खेलते पास कर लोगे, हंसते खेलते पास कर लोगे, तो बहुत ज्यादा एफर्ट नहीं लगेगी। अगर पंद्रह दिन पहले भी, और मैं बहुत बोल्ड क्लेम कर रहा हूं, अगर फिफ्टीन डेज पहले भी अगर आप एग्जामिनेशन से पढ़ना स्टार्ट करते हो, प्रोवाइडेड आप रेगुलर क्लास अटेंड कर रहे हो, तो आप इजीली एमकॉम को पास कर, ठीक है। एक बहुत ज्यादा जरूरी चीज एमकॉम करते वक्त आपको याद रखनी है कि पंद्रह दिन पहले ही पढ़ने वाले हो या फिर आप पढ़ने वाले बच्चे हो, रेगुलर कॉलेज जा रहे हो, तो आप एक महीने पहले पढ़ोगे तो आराम से सेवेंटी एटी परसेंट वाली पढ़ाई आप कर लोगे, ठीक है। अब ये जो दो साल आपके पास टाइम है, ग्रेजुएशन ऑलरेडी हो चुका है, एमकॉम के बाद तो जॉब करनी ही करनी है, प्रेशर बहुत है जॉब पाने का, तो आपको कहीं ना कहीं ना अपनी स्किल पे भी फोकस करना। स्किल पे फोकस करने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, शॉर्ट टर्म कोई ना कोई सर्टिफिकेशन या डिप्लोमा आपको जरूर करना है, ठीक है। सिर्फ एमकॉम की डिग्री के बेसिस पर नहीं रहना है। अगर कैंपस प्लेसमेंट होते हैं वहां पर बहुत ज्यादा काम आएगा। देखिए दो तरीके के बच्चे हैं एमकॉम के बाद ना, जॉब के लिए जो बच्चे जाएंगे या फिर इंटर्नशिप में जाएंगे या फिर प्लेसमेंट के थ्रू जाएंगे। एक बच्चा सिर्फ एमकॉम की डिग्री के बेसिस पे जा रहा है, एक बच्चे ने एमकॉम के साथ कोई शॉर्ट टर्म कोर्सेज करा है, तो किसकी ज़्यादा जॉब लगेगी या जल्दी जॉब लगेगी, शॉर्ट टर्म कोर्सेज, ठीक है। तो कहीं ना कहीं सर्टिफिकेशन कोर्सेज कर लीजिए, चाहे वो डिजिटल मार्केटिंग का हो, चाहे वो डाटा साइंस का हो, चाहे वो बिजनेस एनालिटिक्स का हो, चाहे वो सैप का हो, चाहे वो आपका एमएस ऑफिस का हो, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ जिस भी फील्ड में आपका इंटरेस्ट है उससे रिलेटेड सर्टिफिकेशन या डिप्लोमा आपको करना है डिग्री के साथ। ये पढ़ाई चलती रहेगी आपकी, क्योंकि बहुत सारा मेहनत करने की जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। इसके साथ साथ इंटर्नशिप का मौका मिल रहा है तो सोने पे सुहागा है, ये अपॉर्चुनिटी को मिस मत करो। अगर इंटर्नशिप नहीं कर रहे हो तो शॉर्ट टर्म कोर्सेज तो करने ही करने हैं। अगर आप ऐसे बच्चे हैं जो कि अच्छी सैलरी एक्सपेक्ट कर रहा है और चाहता है कि उसकी अच्छी जॉब लगे, अच्छी कंपनीज में लगे, ठीक है बच्चा, समझ में आ पा रहा है। अगर कॉलेज जॉब प्रोवाइड करा रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं प्रोवाइड करा रहा तब भी खुद को अपडेट करना, अपनी सीवी रिज्यूम को अपडेट करना, अपनी स्किल दिखाना, सर्टिफिकेशन ऐड करना, अपनी कम्युनिकेशन पे वर्क करना, ये सारी चीजें आपको करनी ही करनी है।
एमकॉम के साथ। समझ में आ पा रही है? If in case short term courses के बारे में ज़्यादा जानना है, कौन से हाई सैलरी कैरियर्स हैं इंडिया में उनके बारे में जानना है, कॉमर्स फील्ड में और कौन से ऑप्शन है उनके बारे में जानना है, सबके ऊपर मेरी ई बुक्स हैं। अगर आप थोड़े बहुत भी इंटरेस्टेड होते हो इन सारी चीज़ों में, हम Self Counseling Ebooks बनाते हैं जिसके थ्रू आप खुद अपने बेसिस पे डिसाइड कर पाएं। किसी काउंसलर्स के पास जाके हज़ारों रुपए देने की आपको जरूरत नहीं पड़ती है। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, अगर आप इंटरेस्टेड होते हैं तो आप उनको चेकआउट कर सकते हैं। समझ में आ रहा है बच्चा? तो एमकॉम बहुत तीस मार्क का कोर्स नहीं है। आप बीकॉम में जो पढ़ा है उसका थोड़ा सा एडवांस आपको पढ़ाया जाएगा। एमकॉम के साथ स्किल बेस्ड चीज़ें जरूर करनी है ताकि आपको अच्छे फ्यूचर में जॉब लगे। समझ में आ पा रहा है? ठीक है बच्चा, एमकॉम के साथ या एमकॉम कहाँ से कर रहे हो बताना डिस्क्रिप्शन में, डिस्क्रिप्शन में कहाँ से बताओगे कमेंट बॉक्स में बताना। और एमकॉम के साथ क्या कर रहे हो, ठीक है, ज़रूर बताना ताकि मुझे पता लग सके कि मेरे जो स्टूडेंट हैं, हाँ, फ्यूचर प्लान क्या है उनके, ताकि मैं उन्हीं के अकॉर्डिंग आगे फ्यूचर में कंटेंट बनाऊँ। समझ में आ पा रहा है बच्चा? चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye. पढ़ते रहिए, मेहनत करते रहिए, क्योंकि आपका भी दिन आएगा। Thank you so much.